प्रेसर कूकर में भोजन पकाने के ये हैं दस बड़ा नुकसान नमबर एक भोजन पकाने के समय आपके भोजन में सूरे का प्रकास और पवन का इसपर्स जरूर होना चाहिए नमबर दो जिस भोजन में सूर्य का प्रकास और हवा का इस पर्स नो हो ऐसा भोजन जहर के समान होता है ऐसे में भोजन पकाते समय जरूर ध्यान रखें नमबर तीन, प्रेसर कूकर का भोजन कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्रेसर कूकर अलूमीनियम के बने होते हैं, जो खाना पकाने और रखने की द्रिष्टी से सबसे खराब होता है नमबर चार, एलुमीनियम के बरतन में खाने से डाइबिटीज, टीबी, अस्थमा, अर्थराइटीस और पचास प्रकार की बिमारिया होने की संभावना रहती है ऐसा सोध बैज्यानिकों के अनुसार सिध्ध है नमबर पाच, जब हम प्रेसर कूकर में भोजन पकाते हैं तो प्रेसर कूकर में भोजन पकता नहीं है, वह दबाव के कारर कई टुकडों में डूब जाता है नमबर च्छ इसके अलावा प्रेसर कूकर के अलूमीनियम में भोजन पकाने से 3% माइक्रो नियूट्रियेंट्स बसते हैं मॉलीक्यूल तूट जाते हैं नमबर साथ आपकी बेहतर जानकारी के लिए बता दें अलूमीनियम के बर्तन में प्राचीन समय में भोजन नहीं पकाया जाता था यह हमारे देश में हाल ही में आया है नमबर आठ अलूमीनियम के बर्तन में भोजन पकाने से और उसका उपयोग करने से कार्य छमता कम यानि प्रतिरोधक छमता नियून्तम हो जाती है नमबर नौ यह एक ऐसा भारी तत्व है जो सरीर में घुसने के बाद हमारे सरीर का सिस्टम उस हानी कारक सिस्टम को बाहर नहीं निकाल पाता है नमबर दस ऐसे में बाद में दमा अस्थमा जैसी गंभीर बिमारियों का कारण बन जाता है आज के नवीन युग में अलूमीनियम चिक साविक्यान में वरजित है